Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और जैसा कि थंबनेल पे आप लोगों ने देखा, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टेक्नीशियन की जो वैकेंसी आई है उसमें दो तरह की वैकेंसी है, ग्रेड वन के लिए है, ग्रेड थ्री के लिए है। तो इस वीडियो में हम ग्रेड थ्री के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें आईटीआई वाले और कुछ पोस्ट पे ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट एलिजिबल हैं, उसके हम लोग बात करने वाले हैं। और मैं आपको इस वीडियो में पूरे डाटा के आधार पर बताने वाला हूं कि किन पांच जोन में सबसे ज़्यादा फॉर्म आने वाले हैं। देखो, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो एएलपी के लिए मैंने इतना परफेक्ट एनालिसिस दिया था, बहुत सारे यूट्यूबर ने आपको बताया छत्तीस लाख चालीस लाख फॉर्म, लेकिन मैंने आपको इतना एग्जैक्ट एनालिसिस दिया था। और लास्ट में आप लोगों ने अगर देखा होगा, कंटिन्यूसली मेरे वीडियोस देखे होंगे, तो कुछ ऐसे जोन मैंने स्टार्टिंग में बताए थे जहां पे कम फॉर्म आएंगे और ऐसा एग्जैक्टली देखने को भी मिला था। अभी हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं पांच Safe Zone के बारे में, उसके अलावा पांच Danger Zone। और ये सेफ और डेंजर किस आधार पे मैं आपको बता रहा हूं, मैं स्टार्टिंग में आपको बता देता हूं। ये आधार सिर्फ है नंबर ऑफ वैकेंसीज। देखो, किसी भी भर्ती का कंपटीशन को अगर चेक करना है, सबसे पहला जो उसका मूलभूत आधार होता है वो होता है नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है और उस पर कितने फॉर्म भरे जाएंगे। उसके बाद कुछ और फैक्टर्स भी होते हैं जिसके आधार पर कंपटीशन थोड़ा डिफर करता है, तो वो सारी चीज़ें हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ हम नंबर ऑफ वैकेंसी और नंबर ऑफ एप्लीकेशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो फॉर्म भरने से पहले आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। साथ ही मैं आपको यहाँ पर स्टार्टिंग में एक चीज़ बता दूँ, आप जो भी फॉर्म <clears throat> भरेंगे तो उसमें जो भी आप जोन चूज करेंगे वो बिल्कुल अपने अकॉर्डिंग करें, मेरे कहने से मत चुनो, कोई अदर यूट्यूबर कह रहा है उसके कहने से मत चुनो, क्योंकि आपको देखना है कि आप कहाँ पर कंफर्टेबल हो। क्या आप अपने घर के पास जॉब करने में कंफर्टेबल हो, क्या आप दूर जाने में कंफर्टेबल हो, क्योंकि कट ऑफ में ज़्यादा वेरिएशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप देख रहे हो कि नंबर ऑफ वैकेंसीज काफ़ी कम ही है, तो कंपटीशन तो लगभग बराबर ही रहेगा। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं, ऐसा नहीं है कि जिस जोन के बारे में बता रहा हूं आप वहीं से अप्लाई करो, क्योंकि काफ़ी लोगों की शिकायत रहती है कि आप कंपटीशन बढ़ा देते हो, तो ऐसा नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग चुनो, बाकी चीज़ों को एनालाइज करके आपके सामने पेश करना ये हमारा काम है। इससे पहले आपको बता दूं, मैंने मॉर्निंग में दो वीडियो बनाए थे ट्रेड वाइज वैकेंसी का, पूरे यूट्यूब पर एक अकेला वीडियो है जिसमें मैंने एक ही वीडियो में छः मिनट इक्यावन सेकंड के वीडियो में लगभग जितनी भी मेन मेन ट्रेड हैं, फिटर, वेल्डर, मशीनिस्ट, उसके अलावा electrician, electronic mechanic, mechanic diesel और भी जितनी भी instrument mechanic, refrigeration and AC, उन सभी का मैंने यहाँ पर जोन वाइज पूरा टेबल इस वीडियो में समझा है। तो ये वीडियो आप जाकर जरूर देखें। बाकी ये दो वीडियो हैं तो आप ये छः मिनट इक्यावन वाला ही देख लेना, उसमें आपको पता लग जाएगा। और ये जो पाँच मिनट छियालीस सेकंड वाला वीडियो है, इसमें मैंने फिटर, ट्वेल्थ, वेल्डर और मशीनिस्ट के बारे में बताया है। तो ये दो वीडियो भी आप लोग जाकर देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि हमारा काम है सिर्फ आप तक ऑथेंटिक और जेन्युइन चीज़ें पहुंचाना। आगे बढ़ने से पहले एक और अपडेट आपको देना चाहूँगा। आप चाहे एलपी की तैयारी करें, चाहे टेक्नीशियन की, टेस्ट बुक की तरफ से नमो उत्सव ऑफर का आप लाभ ले सकते हैं। आज दस तारीख को बारह बजे तक इसका आखिरी दिन है। मात्र दो सौ उन्नीस रुपये में आपको टेस्ट बुक पास मिल जाएगा और तीन सौ सात रुपये में टेस्ट बुक पास प्रो मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से परचेज करोगे और EG10 code का यूज़ करोगे तो डिस्काउंट के साथ आपको मिलने वाला है। क्वालिटी, क्वांटिटी सब कुछ आपको मिलेगी। बीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट टेस्ट लगाते हैं, तो एक्चुअल एनालिसिस आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप लोग चेकआउट जरूर करें।
तो देखो, सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं, ये पूरा टेबल है जिसमें मैंने यहाँ पर ग्रेड थ्री की मैं स्पेशली बात कर रहा हूँ। यहाँ पर ग्रेड वन वाली वैकेंसी नहीं है, केवल ग्रेड थ्री की किस जोन में कितनी वैकेंसी है एक बार आप वो देख सकते हैं। ये पूरा चार्ट मैंने प्रिपेयर करके जो है पहले इस पर वीडियो बनाया था। आठ हज़ार बावन पदों पर टोटल वैकेंसी है। यूआर में चौंतीस सौ बयासी पद हैं, ग्यारह सौ सत्ताईस हैं एस सी में, छः सौ उनचास हैं एस टी में, उन्नीस सौ ग्यारह टोटल पद हैं यहाँ पर ओबीसी वालों के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए आठ सौ तिहत्तर पद हैं। अब इसके आधार पर हम लोग बात करने वाले हैं नंबर ऑफ वैकेंसी के आधार पर कि कौन सा जोन आपके लिए सेफ रह सकता है और कौन सा जोन आपके लिए डेंजर रह सकता है। तो देखो, सबसे पहले तो पांच ऐसे जोन मैं आपको बता दूं जहां पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। बाकी जब आप फॉर्म भरने जाएंगे तो आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग भी कंपेयर करें। जैसे मैंने तो यहाँ पर ओवरऑल लिया है कि किसी जोन में कितने वैकेंसी हैं, लेकिन आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग भी चेक करें कि यूआर की वैकेंसी कहाँ पर ज़्यादा है, उसके अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हैं। देखो, यहाँ पर अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी मुंबई में है, ग्यारह सौ बत्तीस पद हैं। तो नो डाउट जहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी, सबसे ज़्यादा फॉर्म वहाँ पर भरे जाएंगे। एलपी में अगर आप लोगों ने देखा होगा, बिलासपुर में सबसे ज़्यादा वैकेंसी थी, तो बिलासपुर में ही सबसे ज़्यादा फॉर्म आए हैं। उसके बाद बात करें दूसरे नंबर पर चेन्नई है, सात सौ पिचासी वैकेंसी है, तो ये भी कहीं ना कहीं आपका Danger Zone में रहेगा अगर हम बात करें मैक्सिमम वैकेंसी के टर्म्स में, ठीक है। तीसरे नंबर पर बिलासपुर है, नो डाउट ये आपका Danger Zone में जाएगा एज जो है नंबर ऑफ वैकेंसी के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए सात सौ छियासठ टोटल वैकेंसी है यहाँ पर। अहमदाबाद छः सौ सतासी वैकेंसी है और ये चार नंबर पर है। और पांचवें नंबर पर सिकंदराबाद है, छः सौ अड़सठ वैकेंसी। ये पांच जोन ऐसे हैं जहां पर मैक्सिमम फॉर्म भरे जाएंगे, ये बात गारंटीड है। अगर आपने एलपी देखा होगा तो एलपी में भी ऐसा ही हुआ था। मैक्सिमम पांच जोन उठा के देख लो, जहां पे सबसे ज्यादा वैकेंसी थी वहां पे सबसे ज्यादा फॉर्म थे। तो जहां पे सबसे ज्यादा फॉर्म है, कंपटीशन वहां पर थोड़ा सा ज्यादा रहता है। हालांकि बाद में ऐसा भी देखने को मिला एलपी में कि जहां पर ज्यादा फॉर्म भरे गए वहां पर पर सीट कंपटीशन कम था। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि कहां पे कंपटीशन ज्यादा रहेगा, कहां पे कम रहेगा, ये हम फॉर्म और केवल वैकेंसी के आधार पर नहीं बता सकते हैं। इसमें स्टूडेंट की क्वालिटी बहुत चीज़ें मैटर करती हैं, लेकिन ये एक शुरुआती आप कह सकते हैं कि बेस देखना है अगर आपको तो इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये पांच जोन जो हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा फॉर्म आएंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं या आप चाहें तो इनको स्किप भी कर सकते हैं। अब जो ऐसे पांच जोन है जहां पर सबसे कम वैकेंसी है, वहां पर भी सबसे ज़्यादा कंपटीशन कई बार हो जाता है। अगर आप एएलपी में उठा के देखेंगे, जम्मू में बहुत कम वैकेंसी थी और जम्मू में ऐसा लग रहा था कि फॉर्म बहुत कम आएंगे या फॉर्म भी ज़्यादा आएंगे, कंपटीशन कम रहेगा। लेकिन जम्मू और चंडीगढ़ अगर आप एएलपी में देखोगे तो कम वैकेंसी होने के बावजूद भी पर सीट कंपटीशन बिलासपुर से ज़्यादा है। मेरी बात को ध्यान से समझना, एएलपी की मैं बात कर रहा हूँ, बिलासपुर में कंपटीशन चंडीगढ़ और जम्मू से कम है, जबकि बिलासपुर में वैकेंसी ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा फॉर्म आए हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ये देखते हैं कि जहाँ पे कम वैकेंसी है वहाँ पे अप्लाई कर दें और इसी कारण से बहुत सारे फॉर्म वहाँ पे भरे जाते हैं। तो ये पांच जोन ऐसे हैं जहाँ पर सबसे कम वैकेंसी है। सिलीगुड़ी में पैंसठ है, चंडीगढ़ में छियासी है, बेंगलोर में अट्ठानवे है, मुजफ्फरपुर में एक सौ पाँच है और भुवनेश्वर में एक सौ अड़तीस है। तो ये भी थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि ज़्यादा फॉर्म यहाँ से भी पड़ने की उम्मीद है। अब उसके बाद कुछ मॉडरेट जोन बचते हैं। टोटल मैं सात जोन आपको ऐसे बताऊंगा जो थोड़ा सा मॉडरेट कैटेगरी में आएंगे। ये थोड़ा आप कह सकते हैं कि पूरे सेफ भी नहीं है और पूरे डेंजर भी नहीं है। तो यहाँ से थोड़ा सा मॉडरेट कैटेगरी में इलाहाबाद आता है, दो सौ सात वैकेंसी है, पटना आता है, दो सौ बीस वैकेंसी है, कोलकाता आता है, चार सौ बत्तीस वैकेंसी है, अजमेर चार सौ तिरपन वैकेंसी है, रांची तीन सौ इक्कीस वैकेंसी है, भोपाल तीन सौ तिहत्तर वैकेंसी है और गोरखपुर एक सौ चालीस वैकेंसी है। ये सात जोन ऐसे हैं जो थोड़ा सा मॉडरेट में रहेंगे, ना तो बिल्कुल टॉप में जाएंगे, फॉर्म भरने के मुकाबले में आपको बता रहा हूँ, ना ही बहुत कम में जाएंगे, तो आप चाहे तो इनको भी कंसिडर कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं पांच Safe Zone जो निकलते हैं यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी और फॉर्म के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर जम्मू दो सौ छप्पन वैकेंसी पे थोड़ा सा यहाँ पर Safe Zone में इस बार रह सकता है। हालांकि एएलपी में थोड़ा Safe कैटेगरी से बाहर रहा है, लेकिन यहाँ पे इसकी उम्मीद है। तिरुवनंतपुरम दो सौ अड़तालीस वैकेंसी है, फॉर्म थोड़ा कम आने की उम्मीद है। गुवाहाटी छः सौ आठ वैकेंसी है, ये भी थोड़ा सा आप Safe कैटेगरी में कह सकते हैं। मालदा दो सौ अट्ठावन वैकेंसी के साथ। और ये जो गोरखपुर और भोपाल है इसको मैंने Safe कैटेगरी में भी रखा है और मॉडरेट कैटेगरी में भी रखा है, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी आप देखो गोरखपुर में एक सौ छियालीस है और भोपाल में तीन सौ तिहत्तर है, तो या तो ये मॉडरेट में जाएगा या फिर ये बिल्कुल Safe में जाएगा। तो ये बेसिकली पूरा एनालाइज है कि ऐसे कौन से जोन है जहां पर नंबर ऑफ वैकेंसी और <clears throat> नंबर ऑफ एप्लीकेशन के अगर लिहाज से देखा जाए तो Safe रह सकते हैं और डेंजर रह सकते हैं, आपके सामने है। ठीक है, एक बार फिर से आप लोग देख सकते हैं, मैं दोबारा यहाँ पे चला देता हूँ। ये पांच Danger Zone मैक्सिमम वैकेंसी के अनुसार, ये मिनिमम वैकेंसी के अनुसार पांच ऐसे जोन जहां पर ज़्यादा फॉर्म पड़ेंगे। उसके बाद कुछ मॉडरेट जोन है जैसे इलाहाबाद, पटना, कोलकाता, अजमेर, रांची, भोपाल, गोरखपुर। और फाइव Safe Zone जो निकलते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी और नंबर ऑफ एप्लीकेशन की टर्म्स में, वो है जम्मू, तिरुवनंतपुरम, गुवाहाटी, मालदा, गोरखपुर और भोपाल। ठीक है, लेकिन मैं फिर से एक बात आपको कहना चाहूँगा, फॉर्म आप सिर्फ अपने मन से भरें, आपको लगता है घर के पास जॉब करनी है उसके अकॉर्डिंग भरें, या जहाँ से भी आपका मन करे वहाँ से भरें। किसी यूट्यूबर के कहने से फॉर्म बिल्कुल मत भरना। एएलपी में भी ऐसा देखने को मिला था, लेकिन मैंने स्टार्टिंग में यही बात बोली थी, सबसे पहले आप अपने अकॉर्डिंग देखो आप कहाँ से जॉब करना चाहते हो, आपको सहूलियत कहाँ से है, आप कहाँ से कॉम्पिटिशन में फाइट करना चाहते हो, वो सारी चीज़ें देखो। हमारा काम है आपको दिखाना। इसके बाद मैं आपको कट ऑफ भी दिखा दूंगा, जो ट्वेल्थ वालों का कट ऑफ कितना रहा था या टेक्नीशियन का फाइनल कट ऑफ कितना रहा था सभी जोन का, वो सारी चीज़ें मैं वन बाय वन आपको दिखाने वाला हूँ। इसलिए आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।